देखिए, जो एजेंडा लेके दारा सिंह चौहान जी समाजवादी पार्टी में गए थे और जो बता करके जनता से जो गुमराह करके गए थे, उन्होंने कहा था कि भारतीय जनता पार्टी दलितों, गरीबों और पिछड़ों का शोषण शोषण करती है। मैं एक प्रमाण हूँ, मैं अति पिछड़ी जाति राजभर समाज से आता हूँ और भारतीय जनता पार्टी ने फिर से एक बार टिकट दे करके और बताया है कि भारतीय जनता पार्टी दबे, कुचले, शोषित और अति पिछड़ों के साथ भारतीय जनता पार्टी की इस बार आंधी चलने वाली है। जो 2017 का दृश्य आप सभी ने पूर्वांचल का देखा होगा, जो पूर्वांचल माफियाओं के नाम से जाना जाता था, जो पूर्वांचल गुंडों के नाम से जाना जाता था, जो पूर्वांचल चोरी, डकैती, हत्या और बलात्कार के नाम से जाना जाता था, वो पूर्वांचल आज विकास के नाम से जाना जाता है। वो पूर्वांचल आज बाबा विश्वनाथ के नाम से जाना जाता है, वो पूर्वांचल माँ विंध्यवासिनी धाम के नाम से जाना जाता है। इसी प्रकार विकास का जो पहिया तेजी से पूर्वांचल की तरफ दौड़ रहा है, उस पहिए को और आगे ले जाएंगे और उस विकास की आंधी में पूरे समाजवादी, बसपा और कांग्रेस के लोगों को कहीं जगह नहीं मिलेगी। जनता पूर्ण बहुमत से, प्रचंड बहुमत से 2022 की सरकार बनाने को तैयार है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी इस देश की सबसे बड़ी पार्टी है और उस पार्टी का सिंबल ही मिलना हमारे लिए बहुत ही भाग्य की बात है और मैं उसको अपने आप को मैं बहुत ही भाग्यशाली समझता हूँ। देखिए, जो एजेंडा लेके दारा सिंह चौहान जी समाजवादी पार्टी में गए थे और जो बता करके जनता से जो गुमराह करके गए थे, उन्होंने कहा था कि भारतीय जनता पार्टी दलितों, गरीबों और पिछड़ों का शोषण शोषण करती है। मैं एक प्रमाण हूँ, मैं अति पिछड़ी जाति राजभर समाज से आता हूँ और भारतीय जनता पार्टी ने फिर से एक बार टिकट दे करके और बताया है कि भारतीय जनता पार्टी दबे, कुचले, शोषित और अति पिछड़ों के साथ है और उसी क्रम में हमको टिकट देकर के पुनः घोसी की जनता को सौंप दिया है। अब घोसी की जनता ये तय करेगी कि जनता किसके साथ है। ढाई साल का जो कार्यकाल था उसमें हमारा डेढ़ साल का कार्यकाल कोविड काल में बीता था। उसके बाद भी हमने सड़क, शिक्षा, सुरक्षा और स्वास्थ्य के मामले में कई सारे काम किए थे। वही जो काम अधूरे हैं वो सारे काम और आगे हम पूरा करेंगे। भारतीय जनता पार्टी की इस बार आंधी चलने वाली है। जो 2017 का दृश्य आप सभी ने पूर्वांचल का देखा होगा, जो पूर्वांचल माफियाओं के नाम से जाना जाता था, जो पूर्वांचल गुंडों के नाम से जाना जाता था, जो पूर्वांचल चोरी, डकैती, हत्या और बलात्कार के नाम से जाना जाता था, वो पूर्वांचल आज विकास के नाम से जाना जाता है। वो पूर्वांचल आज बाबा विश्वनाथ के नाम से जाना जाता है। वो पूर्वांचल माँ विंध्यवासिनी धाम के नाम से जाना जाता है। इसी प्रकार विकास का जो पहिया तेजी से पूर्वांचल की तरफ दौड़ रहा है, उस पहिए को और आगे ले जाएंगे और उस विकास की आंधी में पूरे समाजवादी, बसपा और कांग्रेस के लोगों को कहीं जगह नहीं मिलेगी। जनता पूर्ण बहुमत से, प्रचंड बहुमत से 2022 की सरकार बनाने को तैयार है। उत्तर प्रदेश सरकार जब से योगी जी के नेतृत्व में बनी है, पहली बार उत्तर प्रदेश में युवाओं को पारदर्शी तरीके से नौकरी मिली है। एक रुपया कहीं भी नहीं लगा है। इसके पहले की जो सरकारें थी, एक तरफ से नौकरी निकलती थी, दूसरे तरफ से उन सरकारों के लोग झोला लेके निकलते थे। लेकिन इस हमारी सरकार में युवाओं का विश्वास बढ़ा है और नौकरी पारदर्शी तरीके से नौकरी, रोजगार सारी चीज़ें मिल रही हैं। युवा प्रसन्न है।
हमारे जो मऊ, घोसी, मधुबन और मोहम्मदाबाद में हम सभी तीन विधायक थे, एक जो मऊ सदर विधानसभा छूट गई थी। इस बार योगी जी के नेतृत्व में हम सभी चारों विधानसभाओं को जीत करके योगी जी के साथ विकास के क्रम में हम सभी जुड़ेंगे।